कि welcome back to our channel آरलने class से साजन पढ़ने वाज यने class 9 की math का lines and angles का अगला पर्च क्योंकि एक पार्ट हम दोगो पढ़ चुके हैं जिसमें हम लोगोगोंने थोड़े basic terms जाने थे और यह जाना था कि parallel lines क्या होती आज हम दीखते parallel lines और ट्रांस्वर्सल लाइंस से रिलेटेड़ कुछ टॉपिक्स और जो भी फैक्ट है उनके बारे में देखते हैं पहले क्या होती है तो पारैलल लाइं मैंने अब्लाता यह जो कभी ना मिले वह क्या होती है कहीं वह स्क्राइट जरेख right all और यह कि यह ऐसे कोई ऐसे काट कर देती है तो यह क्या होगी यह लाइन है और जो इसके बारे में जितने भी फैक्ट है वो जाने तो देखें हमारे पेरलर लाइन में कहां-कहां आपको एंगल दिख रहा है एक यह एंगल है यह भी एंगल है और यह भी एंगल है है यह एंगल है यह एंगल है यह यह ऐंगल है यह आगल है यह आपको त grenades कर दिया यह ने ₴breuse見て कर सब्सक्राइब हैं और भी आगया हम आ दिख यहां के तो पर्लाल लाइन को काटते वीए एक ट्र्नावेरशन या मना और सब की नविक में कर तैकि आशे आप देखिए क्या होती है कौन हमारे घ्न वतरे क reciprocal क्या होते खीक है कि तो देखे सबसे पहले का आता है चर्सपांड्ड इ सबसे होते हैill कि कि अ करिस्पॉंडिंग वह होते हैं जैसे की कि आपका यह लाइन है ठीक है और यह तो लाइन है पर सब्सक्राइब कर रएक कर रहे होऊं कुछ यह जो एंगल्स हैं वो क्या है corresponding angle एक है फोर एक्रिस्पॉंटिंग गर्स पांडिंगें यह थ्री किसके लिए करेस्पॉंटिंग है और सिप्सका पीयर पियर होते हैं इसा एंगल की कौन से करेस्पॉंटिंग है पेर होते हैं यहां पर आपका 2,7 जो एंगल वो corresponding होगा ठीक है 4,8 वो आपका corresponding होगा ठीक है फिर उसके बाद इसी तरह से अगर नीचे की तरब जाखे रहे हैं तो 3 और 6 3,6 corresponding होगा ठीक है और उसके बाद 5,1 5,1 ठीक है यह भी आपका क्या होगा corresponding angle बे आयेगा ठीक है यह समझ में आगया 2,7 लिक्खो या 7,2 दोन होई अब देखिए होता गया है कि इसमें fact ये है कि ये सारे आपस में बराबर होते हैं मतलब 2,7 बराबर होगा 4,8 भी बराबर होगा 3,6 भी बराबर होगा 5,1 भी बराबर होगा ठीक है यह सारे आपस में नहीं बराबर होतें, मतलब जो इसकी value होगी, बही 3 की value होगी, फिर से समझ लीजिए, यह comma ना लगा के, आप क्या करेंगे, equal भी लगा सकते हैं, तो इनके बिच equal लगाएंगे, तो corresponding angle क्या होते हैं, बराबर होते हैं, सारे angle नहीं बराबर होते हैं, यह दो 4 8 के बराबर होगा, यह fix है, मतलब 4 की position जहां पर है, वो जो angle होगा, यहां पर हमने naming की है, ठीक है? तो समझ में आ रहा होगा, corresponding angle कौन से होते हैं, ठीक? तो इसमें हमें पता चल गया क्या? कि जो है, angle 2 equal हो जाएगा 4K, sorry, 2 equal हो जाएगा 7K, ठीक है? 2 equal होगा 7K, 4 equal होगा आपका 8K, ठीक है? 1 equal होगा 5K, और 3 equal होगा 6K, इतना समझ में आ गया होगा, यह आपके क्या है, corresponding angle जितने भी है, वो है, ठीक है? इसके बाद आता है, vertically opposite angle, दूसरा जो पार्ट आता है, यह वाला note down कर लीजेगा, दूसरा जो पार्ट आता है, vertically opposite angle, कौन से? अब लोग ने पिछले ट्रम पे आपको याद होगा तो पढ़ा था, कि vertically opposite angle क्या होते है, vertically opposite angle, ठीक है? vertically opposite angle इसमें कौन कौन से होगे, देखे, यह angle होगया 4 और 5, पहला पर यह कौन से होगया, 4,5, vertically opposite है, ठीक है? 6,2, 6,2, ओके? और फिर उसके बाद आपका 3 और 7, 1 और 8 पर यह रहा है, 3,7 vertically opposite है, और 1,8 भी vertically opposite है, तो vertically opposite angle जो जो होगे, वो क्या होगे? equal होंगे, equal, equal कौन से होगे? फिर से बता दे रहा है, 4, equal 5 होगा, 6, equal 2 होगा, 3, angle 3, equal, angle 7 होगा, और angle 1, equal angle 8 होगा, यह naming है, नमबर बस समझेगा यह नेमिंग की हमने इस एंगल को एट नेम दिया है उसको बन दिया ठीज है तो बन ने एंगल जो है वह एट के इकवल होगा क्यों यह एंगल इसके बर्टिकली अपोजिट है यह हम लोगों ने देखा था चलिए अब देखतें इंटीरियर एंगल कौन होते हैं कि दो दोतरी हिए यह यह यार्टर्णैट इंटीरियर एंगल है अल्टर्नेट इंटीरियर एंगल इनको बोलते हैं जब दो पैरलेल लाइड है एल्टर्नेट इंटेरियर आंगल कौन कौन से होंगे तो यह भी पेर में रहेंगे दो एंगल ही होंगे पेर में जो की बड़ाबर है जो की बड़ाबर है जो की बराबर है ठीक है और देखिए अल्टर्नेट एक्स्टीरियर एंगल कौन से होता है वो देखिए अल्टेरियर एंगल जो होंगे खीक जश्ट अपोजिट, ठीक है, कैसे, यह 6 और 7, यह क्या है, अल्टर्नेट एक्स्टीरियर रहेंगल, ठीक है, अल्टर्नेट एक्स्टीरियर रहेंगल 6,7 और 5,8, तो देखे, अल्टर्नेट एक्स्टीरियर रहेंगल, यह इट्रियर वाले थे, एक्स्टीरियर रहेंगल, यह वाला इसके साथ, यह वाला इसके साथ, मतलब एंगल 5 जो घोगा वह हमेशा हमेशा हो गया यह फैक्ट है आपको कहीं भी एंगल निकालेंगे तो इसी से निकालेंगे अगर पैलर लाइन के वेन हैं ठीक है उसके बाद एंगल 7 जो होगा वह हो जाएगा एंगल 6 यह रूपेर हो गया किसके अल्टरनेट इंटीर और अल्टरनेट एक्स्टीर एंगल के यह हो गया अब देखिए ट्रांसवर्शन लाइन के सेम साइड जो इंटीर आइंगल होते हैं उनको देखिए इंटीर आइंगल सेम साइड ओफ ट्रांसवर्शन लाइन तो यह क्या होंगे देखिए सेम साइड का मतलब यह पेयर और यह पेयर 1,2 का और 3,4 का यह पेयर होता है तो इनमें रिलेशन क्या होता है सब तो बराबर होते थे ठीक है लेकिन इसमें क्या होगा इसमें 1 प्लस 2 एंगल 1 प्लस 2 हो जाएगा क्या 180 डिग्री यह अमेशा लीनियर पेयर फॉर्म करेगा ठीक है और एंगल 3 प्लस एंगल 4 भी अमेशा 180 रहेगा मतलब इंटीरियर जो इंटीरियर एंगल जो बनें ट्रांसफर्सल लाइन के सेम साइट पे उनका सं कितना होगा अगर एक से सोच रहें होंगे तो देखे और इसके इकोल था अल्टरियर एंगल से और यह अगर बनेंटी है तो यह अपने देख लिया पैरलल लाइन के इसको सौल करते हैं और इसमें आगे कोई भी मतलब आपको पता हो या कोई भी सीगर दिया हो इसका बहुत इंपोर्टन्स है आगे तक जमभी आप मैद पढ़ेंगे या जमेंटरिय से रिलेटिव कोई चीज पढ़ रहा हूंगे तो बहुत इसका यूज है यह देखिए अ जो है आपके पास 3 Lines है ठीक है तो 3 Lines है कर तो 3 Lines में देखिए जहां से देखिए हाँ हमने क्या था अल्टरनेट इंटीरियर एंगल बराबर होगे तो मतलब ये एंगल बराबर होगा इसके और ये एंगल बराबर होगा किसके इसके ये एंगल इसके क्यों बराबर है ये और ये इसके क्यों बराबर है ये बात है अब ये पैलर अगर ये पैलर ये पैलर तीनों पैलर है तो भ आपको देखें निए तो कहां कहां वो बराबर हो सकता है यह एंगल अगर एक आइंगल माल दीजी यह कुछ दिया है सिष्टी डिग्री है हम लोग लेट कर ले तो यह सिष्टी डिग्री होगा कैसे इस यह है कर्कों सिष्टी डिक्रियो जाएगा अब यह इसका श्रेइक आगैं तो यह फी किशोड़ी हो जाएगा अब इसके लिए वर्चों इसरी आपोजित allen और देखिए सारे एंगल कैसे निकलेगे अब जो बात यह है यह आगे तो यह भी तो आजाएगा यह भी तो करेस्पोंडिंग एंगल अब कितने एक एंगल से आपके चाहरे एंगल पता चलते अब अगर बाकी का आपको मालूम है मालीजी आपको अब यह एंगल पता करना है ऐसे पता करेंगे आपको प्लस प्लस यह इंगल कितना बनेटी फॉर्म नहीं करेगा लेटी फॉर्म करना और यह ना समझ में आ तो यह वालत प्लस इंटीर एंगल है सब्सक्राइड उसे साफ से यह सिष्ट्पी यह गोगा कि हुगा एक कि यह ख यहीं करस्पांडिंगर इंगल इसके बेसिश्पे इसके बै Leonardo कुण iemand करश्पांडिंगर इसके बैसिक पर चछिए निवाए इसके लिएर पीजसजिए और यह भी बंट-बंटी होगा ठीक है अब देखें सारे अंगल पता चला आपको सारे अंगल पता चल गए यही है क्या पैलर लाइंस का तो इस तरह से हमारे कुछ कोस्टन होने बारे हैं तो यह आयोग कि आपको समझ में आगो और ट्रांसवर्सल लाइन कैसे मंदर फॉर्म करते हैं और क्या होता है इसका कॉंसर्ट तो वीडियो अच्छी लगी हो और समझ में आए हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें हमारे चै झाल